जिनका नाम अंग्रेजी के के लेटर से सुरू होता है ये बातों से किसी को भी प्रभावित करने वाले होते हैं बातों में कुसल होने के कारण अपनी बातों को बहुत प्रभावी धंग से पेस करते हैं ये इनकी भी सेस्ता होती है ये लोग अपने को हर परिस्तिती में ढाल लेते हैं यानि हर माहूल में रह सकते हैं आसानी से क्रोध नहीं करते लेकिन अगर क्रोध किया तो ज़्यादा क्रोध करते हैं वैसे ये क्रोधी सुभाव के नहीं होते हैं लेकिन जिद्धी सुभाव इनका हो सकता है अपनी सर्तों पर अपने हिसाब से जिन्दगी जीते है प्रेम के मामले में रोमांटिक सुभाव के होते हैं जब किसी से प्रेम करते हैं तो खुल कर प्रेम का इजहार भी करते हैं अपने परिवार के पृति इनका लगाव होता है अपने परिवार के लिए अच्छे होते हैं अच्छे साथी होते हैं साथ निभाने वाले होते हैं प्रेम के मामले में अपने जीवन साथी को प्रेम करने वाले होते हैं लेकिन अगर इनका जीवन साथी इनके सुभाव को बद वो आपका दूसरा रूप नहीं समझ सकता एक तरफ तो ये बहुत बात करने वाले हसी मजा करने वाले तर्ग बितर करने वाले और काफी मिलनसार होते हैं दूसरी तरफ देखें तो बहुत ही गंभीर सुभाव और आश्थिर मन कोई न कोई संघर्स मन में चलता ही रहता है प्रेम समंद में आपको अपने साथी के साथ हसी मजा करना बहुत प्री होता है प्रेमी प्रेम का से बाते करना और रोमांस करना अच्छा लगता है आपको जीवन में परिवर्तन बहुत पसंद होता है मितन ज्यादा होते हैं गुमना फिरना काफी पसंद होता है आप खुद को बंधन में नहीं रख सकते नए-ने कारें को पसंद करने वाले होते हैं इनके साथ उसी के प्रेम संबंध लंबे समय तक साथ चल सकते हैं जो इनकी कमियों पर ज्यादा ध्यान नहीं देगा तभी आपके प्रेम संबंध सफल हो पाएंगे इनके साथ प्रेम संबंध में जितना सारी रिक संपर्क महतुपूंड होता है उतना ही बाचित करना भी महतुपूंड होता है जब इनको इनकी पसंद का साथ ही मिल जाता है तो ये फिर बफादार और साथ निभाने वाले साथी होते हैं थोड़ा रहष्य में सुभाव के होते हैं इनको पूरी तरह समझना मुश्किल होता है सोतंत्र विचारों के लिए जाने जाते हैं कब नाराज हो जाएं कुछ नहीं कहा जा सकता बहुत बुद्धिमान होते हैं हस्मुक सुभाव के होते हैं बाचित करने का तरीका बहुत अच्छा होता है रोमांटिक लोग तो होते ही हैं इनको ऐसा प्रेमी प्रेम का या जीवन साथी पसंद होता है जो कि बुद्धिमान हो और सम्मन्द में इमानदार और वफादार भी हो वो ही इनका लंबे समय तक साथ निवह सकता है